Hello friends, welcome to CodeWorm. तो फ्रेंड्स कैसे हैं सभी? I hope you all are good. So तो चलिए शुरू करते हैं आज के जो एपिसोड है PHP array का। तो ऑलरेडी थंबनेल्स में तो देख ही लिए हैं आप लोग। तो आज हम सीखने जा रहे हैं एरे का और एक फंक्शन uh, क्या है वो वो है array_key एग्जिस्ट। तो मैं ऑलरेडी सब कुछ सेटअप कर चुका हूँ, ठीक है, थोड़ी टाइम बच जाएगी इसलिए। तो देखिए, तो array_key एग्जिस्ट में क्या है, तो ये जो फंक्शन है एक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है। इस फंक्शन में क्या होता है कि आ, आ, हमें दो आर्गूमेंट पास करना होता है। तो पहला जो आर्गूमेंट है वो की है। ये की का मतलब क्या है, ये की का मतलब है हम जब कोई एसोसिएटिव एरे बनाते हैं ना, तो उसके अंदर दो चीज़ होता है, एक की और एक वैल्यू। तो ऐसे करके की वैल्यू पेयर में होता है, ओके, डेटा। तो हम लोगों को कभी-कभी ये ज़रूरत होता है कि इस की के जो वैल्यू है वो निकलना है। तो की का जो वैल्यू है वो तो आसानी से निकल जाता है, ठीक है। आ, कैसे करते हैं हम लोग, हम लोग ये करते हैं कि जो एरे है वो उसको लेते हैं, उसके अंदर हम लोग ये जो की है वो पास कर देते हैं, तो हमें जो वैल्यू है वो मिल जाता है। लेकिन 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 कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें पता नहीं होता इसके अंदर की एग्जिस्ट करता है कि नहीं, तो वो कैसे करें। तो इस फंक्शन का जो दूसरा जो पार्ट है एरे, वो क्या करता है कि हम लोग की के साथ एरे भी पास कर देते हैं, तो हमें एक बुलियन रिटर्न होता है। तो इसका मतलब क्या है, इस फंक्शन को जब हम यूज़ करते हैं तो इसका एक रिटर्न आता है। तो रिटर्न में क्या मिलता है, रिटर्न में मिलता है कि ट्रू और फॉल्स, ठीक है। तो यही रिटर्न करता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि हमें तो पता है ट्रू और फॉल्स वैल्यू हम लोग if else में चेक कर सकते हैं। अगर इफ में ट्रू आता है तो वो कोड चलता है, अगर फॉल्स आता है तो फॉल्स का जो एल्स जो पार्ट है if else का वो चलता है। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं ये कमेंट आउट कर देता हूँ। तो अब देखिए, तो सबसे पहले बेसिक जो चीज़ है वो कर लेते हैं। तो इको कर लेते हैं पहले। तो क्या इको करेंगे हम लोग, इस एरे में जो जो वैल्यू है बॉब, तो सपोज हम बॉब को लेके चलते हैं। तो बॉब को प्रिंट कराया तो क्या मिला, 82 मिल गया, सिंपल था। अगर बॉब अगर नल होता तो क्या मिलता हमें, कुछ भी नहीं मिलता, नल है तो ठीक है, ऐसा ही है। अगर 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 हम बॉब ऐसे लिखते तो स्मॉल लेटर में तो क्या आता, एक वार्निंग मिलता अनडिफाइंड array_key. तो इससे हम आ, हमको क्या पता चलता है कि ये जो की है वो केस सेंसिटिव है, तो जैसे है वैसे ही लिखना होगा, ठीक है। आपका आ, जो जो मर्जी आप नहीं लिख सकते, तो ये कैपिटल में है तो कैपिटल में ही लिखना होगा। तो चलिए हम लोग अब देखते हैं, आ, ऐसे वार्निंग मिलने से बेहतर है कि हम लोग एक फंक्शन यूज़ कर लेते हैं। तो प्रोडक्शन जो कोड होता है तो उसमें यही करते हैं हम लोग, ठीक है। पहले चेकिंग करते हैं, उसके बाद हम लोग प्रिंट आउट दिखाते हैं, तो इको कराते हैं। तो इफ़, तो हम लोग जो दूसरा जो ऑल्टरनेटिव मेथड है वो यूज़ करने जा रहे हैं। तो ऐसे ही होता है रियल लाइफ में, एंड इफ, ठीक है, तो ऐसे ही लिखते हैं। तो इस जो ब्लॉक है, ये जो गैप है इसमें जाएगा इफ़ का जो पार्ट वो वो कोड और एल्स का कोड कोड इसमें जाएगा। अब एंड इफ ये ज़रूरी है लिखना, नहीं तो एरर आ जाएगा, तो ये कभी मत भूलिए, एंड इफ ज़रूर लिखिए। ओके, अब क्या है हमको दिखाना क्या है इसके अंदर, ठीक है, बॉब है कि नहीं, बॉब का वैल्यू मिलता है कि नहीं। तो मैं एक वैल्यू दे देता हूँ। तो सबसे पहले क्या होता है, ये ये जो फंक्शन है इसको लिख देते हैं हम लोग ऐसे। ओके, तो पहले तो की का की पास करना होता है, की क्या कहाँ है, की है बॉब, ऐसे बॉब लिख देते हैं। और एरे क्या है, ये ये है एरे, तो एरे को यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। अब मैसेज लिख देते हैं इको करके, मैसेज क्या होगा, स्कोर इज कॉन्टैक्ट करते हैं कैसे, आ, ये जो एरे है इसके अंदर जो बॉब का जो नंबर है वो ऐसे, सॉरी सॉरी सॉरी, ये बॉब ऐसे लिखना होगा, ठीक है। और एल्स पार्ट में इको करते हैं, अगर नहीं मिली कोई की, ऐसे कोई की अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो क्या दिखाएगा, तो स्कोर इज नॉट फाउंड ऐसे करके हम लोग कुछ मैसेज दिखा देंगे। तो चलिए रन करते हैं। तो स्कोर इज 82, 82 मिल गया। ओके ओके ओके, अगर हमको एलिस का चेक करना होता तो ऐसे लिख देते एलिस, यहाँ भी लिखते हैं एलिस, हाँ मिल गया, बराबर आंसर आ रहा है। अगर एलिस का नंबर नाल होता तो, नाल होता तो तो देखिए स्कोर इज़ ब्लैंक, यहाँ पर एक ब्लैंक वैल्यू आया, लेकिन ये वाला कोड नहीं चला, ठीक है। स्कोर इज़ नॉट फाउंड ऐसा नहीं दिखाया, नल है तो है, तो उसका तो उसका एक वैल्यू तो नल मतलब कुछ नहीं है, ये तो ठीक है, आ, लेकिन ब्लैंक दिखाया, कोई एल्स वाला जो पार्ट है वो नहीं दिखाया। अब ये बात समझना इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम लोग और एक फंक्शन देखने जा रहे हैं। I shouldn't call it function, it's language construct. Okay, ये कोई फंक्शन नहीं है, एक लैंग्वेज कॉन्स्ट्रक्ट है। फंक्शन से थोड़ा डिफरेंट है, वो बहुत काम आता है, हमें हमेशा यूज़ करना होता होता है इसको। आ, वो क्या है, पहले ऐसे लिखते हैं इस सेट। ओके, इसके अंदर हमें क्या देना पड़ता है, इसके अंदर हमें वेरिएबल पास करना होता है, कभी-कभी एरे एरे का की भी पास करना होता है चेक करने के लिए, आ, वो वैल्यू वो उस की के अंदर, उस वेरिएबल के अंदर वैल्यू है कि नहीं। ओके, तो, तो चलिए देखते हैं if else करके। तो अगर इफ एक ही सिंटेक्स सेम ही है तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लिखते हैं और एक बार एंड इफ, तो ऐसे करके। ओके, अब क्या करना होता है, अब हमें एरे की एग्जिस्ट की तरह जो की और जो एरे है वो अलग नहीं लिखना है, हमको एक ही साथ लिखना है, ठीक है, इस सेट में। तो कैसे, ऐसे। तो कौन सा की है, बॉब। बॉब, बॉब को ढूंढ रहे हैं ना, बॉब का नंबर कितना है ये। तो इसको ऐसे लिखने से काम थोड़ी ना बनेगा, हमको तो इस सेट भी लगाना है। तो इस सेट ऐसे लिखिए, ब्रैकेट ओपन क्लोज कीजिए और इसके अंदर इसको लिख दीजिए, इसको यहाँ पर डाल दीजिए। ओके, तो थोड़ी बहुत ब्रैकेट्स का प्रॉब्लम होगा, इशू होगा, धीरे धीरे सॉल्व हो जाएगा। जब प्रैक्टिस करेंगे आप तो तब सीख जाएंगे, ठीक है। तो पहले तो एक प्रॉब्लम तो आएगी, पहला पहला चीज़ है। ओके, तो हम लोग सेम ही मैसेज प्रिंट करते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, एक ही तो चीज़ है, एक ही तो चीज़ देख रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर एलिस नहीं होगा, बॉब होगा। तो अगर आ, ये जो की है बॉब का नंबर अगर है, अगर बॉब का नंबर 82 है, अगर कोई वैल्यूज है यहाँ पर, तो ये प्रिंट हो जाएगा 82। अगर नहीं है तो स्कोर नॉट फाउंड दिखाएगा। ओके, तो मैं पहले इसको कमेंट आउट करता हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन होगा।
तो देखिए स्कोर इज़ 82 तो यहाँ से मिल रहा है तो ये कैसे पता चलेगा? तो हम लोग ये करते हैं कि यहाँ पर दो ऐसे दो तीन डाल देते हैं तो समझ में आएगा। ओके तो यहाँ से आ रहा है। अब अगर ये नल वैल्यू है ना तो एलिस का तो चलिए चेक करते हैं एलिस के बारे में, ये क्या बोलता है एलिस के बारे में। तो यहाँ पर क्या देखा था, एलिस का नल वैल्यू था तो वो, वो क्या हुआ था कि ब्लैंक आया था, ये वाला कोड नहीं दिखाया था, याद है ना। लेकिन इस वाले में क्या होता है देखते हैं। देखिए score is not found, Alice का नंबर कितना है, नल है। तो इसका मतलब अगर यहाँ पर नल होगा वैल्यू तो वो एल्स पार्ट में चला जाएगा, ठीक है। फॉल्स जो पार्ट है वो रिटर्न करेगा फॉल्स मैसेज को। तो यही डिफरेंस है array_key एग्जिस्ट और इस सेट में। तो इस सेट ज़्यादातर काम आएगा वैल्यू को, सॉरी वेरिएबल को चेक करने के लिए। हम जब फॉर्म वगैरह देखेंगे, वैलिडेशन करेंगे फॉर्म, तो उसमें काम आएगा। और ज़्यादातर हम लोग जब एरे का की चेक करना होगा तो हम लोग array_key एग्जिस्ट यही जो फंक्शन है इसी को यूज़ करेंगे। हम लोग इसे ज़्यादा यूज़ नहीं करते। इस जो फंक्शन है array_key एग्जिस्ट यही वाले फंक्शन की यूज़ करते हैं। तो आई थिंक आपको थोड़ी बहुत समझ में आ गया कि array_key एग्जिस्ट को कैसे यूज़ करते हैं और इसे क्या बोलते हैं वो भी लिख देता हूँ। इसे बोलते हैं PHP language construct, construct, okay, construct बोलते हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही है। तो बाकी वीडियो देखते हैं अगले अगले वीडियो में आ, और भी जो फंक्शंस है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो इतना ही था, इतने तक ही, ठीक है। और वीडियो कैसे बन रही है, कैसे लग रहे हैं आपको, वो कमेंट सेक्शन कमेंट सेक्शन में बताइए। और कुछ चेंज करना है या कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई इश्यूज आ रही है तो वो भी जना बताइए। ओके, तो ठीक है, आज यही रैप करते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।